चलिए आज बनाते हैं नवरात्रि स्पेशल थाली। तो आप सभी को भी नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ। माता रानी आप सभी की सारी इच्छाएँ पूर्ण करे। तो आज की थाली में मैं बनाने वाली हूँ छोटू सा साबूदाना का पराठा, साबूदाना की खीर, आलू और टमाटर की सब्जी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मावा मालपुआ। तो सबसे पहले हम बनाएंगे बिना लहसुन प्याज का आलू और टमाटर का सब्जी, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है। तो इसके लिए हमें कढ़ाई में डालना है दो बड़ी चम्मच के करीब तेल, आधी छोटी चम्मच के करीब ज़ीरा और एक बड़ी चम्मच के करीब हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट और इसे थोड़े देर के लिए सौटे कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। अगर मेज़रमेंट से नापे तो मैंने यहाँ पे एक कप के करीब टमाटर लिया, यानी दो टमाटर को बड़े वाले साइज़ के होते हैं ना, उसे कट करके ले लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, वन टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। और आखिरी में हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी चम्मच यानी वन टेबल स्पून के करीब गरम मसाला। अब हम सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए थोड़ी देर के लिए सौटे कर लेंगे। अब हम इसे ढक देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे तब तक पकाएंगे ना जब तक टमाटर अच्छी तरीके से गल नहीं जाता। टमाटर को गलने में कम से कम पाँच मिनट लग जाते हैं और पाँच मिनट बाद जब मैंने प्लेट हटाया तो बहुत ही अच्छी तरीके से टमाटर गल गया था। अब हम इसे थोड़ा सा मैश कर देंगे और इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे उबला हुआ आलू, जो कि मैंने तीन ऐड किया है और इसे हाथों से ही मैंने मसल लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी, यानी हमें ग्रेवी तैयार करना है। आप अपने अनुसार से ग्रेवी तैयार कर सकते हो। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे ढककर कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए और पका लेंगे और यह बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया पत्ता और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो बस अब हमारा टेस्टी सा भंडारे वाला आलू और टमाटर का सब्जी तैयार हो गया है। तो अब हम बनाएंगे छोटू सा साबूदाना का पराठा। तो हमें पैन में डालना है साबूदाना, जो कि एक कप के करीब है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए सौटे कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। हमें इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ी देर के लिए सौटे करना है जिससे ना ये क्रिस्पी हो जाए। और जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा ना तो हम इसे मिक्सी जार में डाल देंगे और इसे एकदम बारीक पीस लेंगे। अब हम इसे छन्नी के ऊपर डाल देंगे और अच्छी तरीके से छान लेंगे। छानने से क्या होगा, इसमें जो भी साबूदाना अच्छी तरीके से पीसा नहीं होगा ना वो ऊपर ही रह जाएगा। तो जो बच जाएगा आप उसे फिर से मिक्सी जार में डाल के अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेना। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधे कप के करीब उबला और मैश किया हुआ आलू। अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच के करीब अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब काली मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और धनिया पत्ता और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए डो जैसा तैयार कर लेंगे। अगर आपको डो जैसा तैयार करने में थोड़ा सा भी दिक्कत हो ना तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो, लेकिन हाँ डो ना ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए। अब हम इसे ढककर कम से कम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे और पाँच मिनट बाद अब हम इस डो को थोड़ा सा मसलेंगे और इसके बाद इसका थोड़ा सा पोर्शन लेके इसे स्मूथ कर लेंगे। अब हम इसे सिंघाड़े का जो चावल का आटा होता है ना उसमें रोल करेंगे, क्योंकि ये ना बेलने पे चिपक जाती है। और इसके बाद अब हम इसे बेल लेंगे यानी रोल कर लेंगे। मैंने इसे ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा पतला रोल किया है और मैंने ना इसे रोल किया है ना तो किनारे से थोड़ा सा फटा फटा सा नज़र आ रहा था, तो मैंने ना ग्लास की सहायता से इसे कट कर लिया है, तो बहुत ही अच्छा सा गोला जैसा पराठा बन गया है। तो अब हम पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसे दोनों साइड से ना हल्का सा सुनहरा कलर आने तक मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे। तो अब हमारा पराठा भी बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम बनाएंगे टेस्टी सा साबूदाना का खीर। तो मैंने यहाँ पे एक कप के करीब साबूदाना लिया है। अब हम इसे पानी से अच्छी तरीके से धो लेंगे और धोने के बाद अब हम इसे अलग रख देंगे। अब हम कढ़ाई में डालेंगे दूध। मैंने यहाँ पे ना आधे लीटर के करीब दूध लिया है। अब हम दूध में अच्छी तरीके से उबाल आने देंगे और जब इसमें उबाल आ जाएगा तो हमने जो साबूदाना को धो के रखा था ना उससे पानी अलग कर देंगे, यानी पानी हटा देंगे और साबूदाना को दूध में डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। अगर आप इसे लगातार नहीं चलाओगे ना तो साबूदाना एक दूसरे के साथ चिपक जाएगी और हमारी जो खीर है ना खिले खिले नहीं बनेंगे, तो इसीलिए आप इसे बीच बीच में चलाते रहना। अब ये थोड़ा सा ठीक हो गया है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। मैंने यहाँ पे आधे कप के करीब ऐड किया है और कुछ ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद हो आप ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब इलायची पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे 10 से 12 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देते हैं और बीच-बीच में चलाते भी रहना है। अब आप देख सकते हो कि 10 से 12 मिनट बाद अब ये गाढ़ी हो गई है और साबूदाना भी ट्रांसपेरेंट दिख रही है। तो अब हमारा साबूदाना खीर बनकर तैयार है और ये ठंडा होने के बाद तो और भी ज़्यादा ठीक हो जाएगी। तो अब हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मावा मालपुआ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप के करीब ग्रेटेड मावा ले लिया, यानी घिसा हुआ मावा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे वन बाई फोर्थ कप के करीब जो चावल का सिंघाड़ा का आटा होता है ना वो, और one by half table spoon के करीब इलायची पाउडर और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे दो बड़ी चम्मच के करीब दूध ऐड किया है। आप ज़रूरत के हिसाब से दूध या फिर पानी दोनों में से कोई भी ऐड कर सकते हो और इसे मिक्स करते हुए डो जैसा तैयार कर लेंगे। अब हम इस डो को अलग रखते हैं। अब हम एक पैन में डालेंगे चीनी जो कि एक कप के करीब है और आधे कप के करीब पानी और हल्की सी चिपचिपी चाशनी तैयार कर लेंगे मिक्स करते हुए। हमें यहाँ पे कोई तार वार की चाशनी नहीं तैयार करनी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे केसर जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है और इसे मिक्स कर लेंगे। तो बस अब हमारा चाशनी भी तैयार हो गया है। तो अब हम इस चाशनी को अलग रखते हैं।
अब हम डो का थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे और इसे स्मूथ कर लेंगे। आप अपने मनपसंद से बड़ी या फिर छोटी मालपुआ बना सकते हो। मैंने यहाँ पे ना छोटा सा ही मालपुआ बनाया, मुझे छोटू सा मालपुआ <laughs> बहुत पसंद है इसीलिए। अब हम इस मालपुए के ऊपर अच्छी तरीके से होल बना लेंगे। इससे क्या होगा ना, ये मालपुआ फूलेगी नहीं। तो बस अब हमारा मालपुआ फ्राई होने के लिए तैयार है। तो अब हम इसे हल्की गर्म तेल में डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे उलट पुलट कर सुनहरा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। अब ये बहुत ही अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसे निकाल देते हैं। अब आप इसी तरीके से सारे बैच को फ्राई कर लेना। अब हम इसे हल्की गर्म चाशनी में डिप कर देंगे और दोनों साइड से उलट पुलट कर लेंगे और इसे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे और पंद्रह मिनट बाद अब ये तैयार भी हो जाएगी। और फाइनली इतना मेहनत करने के बाद मैंने सारी थाली बना ली है। तो अब आती है इसे थाली में सर्व करने की बारी। तो सबसे पहले हमने जो साबूदाना का पराठा बना के रखा था ना, वो डालेंगे। अब आप देख सकते हो कि खीर भी काफ़ी हद तक गाढ़ी हो गई है। तो अब हम इस खीर को भी कटोरी में सर्व करेंगे और ऊपर से डाल देंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पे बस आलमंड बादाम डाला है। अब हम सर्व करेंगे टेस्टी टेस्टी सा आलू और टमाटर का सब्जी। अब हम सर्व करेंगे मालपुआ, जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से चाशनी को एब्जॉर्ब कर चुकी है। अब हम इस मालपुए के ऊपर एकदम बारीक कटा हुआ पिस्ता डाल देंगे और चांदी का वर्क लगा देंगे, जिससे ये मालपुआ और भी ज़्यादा सुंदर दिखेगी। तो बस अब हमारी थाली तैयार है। चलो बाय।